हेलो फ्रेंड वेलकम टू मैं चैनल पेरा नाम अमित कुमा सिंगे आज मैं आपको एक FMCC कंपनी बताऊंगा जो आपको नेसले जासा रेटन बना के दे सकता है इनका जो बिजनेस है वो पैकेज फूड का कारवार है आप सब लोग को पता होगा कि हम लोग किसी भी दुकान मे तो सिर्फ पैकेज फूड ही वाला समान मिलते हैं आपको भी पता है अगर आप लोग अमेरिका रसिया या फिर कोई और देशों में रहते हुए तो आप लोग पैकेज फूड वाला समान खरेते हैं तो इनका बिजनेस काफी अच्छा है और इनका नेटवर्क भी काफी अगर मेरे चैनल में फ़र्स्टाम आये हो तो मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लो और बैल बट्र में दबा लो मेरे बिडियो का नोटिफीकेशन आपको नहीं मिल पाएगा सबसे पहले मैं कौर्टर डिखेता हूं और आप लोग किसी भी कंपनी को बाई करने से पहले एक औ सब्सक्राइब पता किजिएगा देखिए यहां पे नेट से टॉन वर सितंबर 17 में था ओर 39.78 था और सितंबर 18 हो चुका है 51.76 हो चुका है और मैं आपको बताना चाहता हूं फ्यूचर कंजुमर का भी बेजनस लगबख सेमी है इसी कंपनी जैसे है तो आप लोग उस कंपन करने लॉस प्रॉफित में थे तो वह है वह कंपनि आपको अच्छा कास बना कर दे सकता है मैं आपको यह भी बता दे रहाँ तो देखिए अपर नेट सेल्स काफी अच्छा है तो टोल इंकॉम दिएलो टोटल इंकम सितंबर 17 में थाWow 43.78 था सितंबर 18 में हो चुका है ओं 53 3.79 हो चुका है तो यहाँ पे total income net sales दोनों ही काफी अच्छा है आप देख सकते हो यहाँ पे operating profit देख लो operating profit सितंबर 17 में था वो 5.22 था और 5.22 से हो चुका है वो 13.43 हो चुका है देख लो कितना जो इसका operating profit है और यह quarter to quarter result है यह to result नहीं है देख सकते हो 5 से 13 हो चुका है तो बहुत ही अच्छे इसके result आते हैं EBITDA भी देख लो EBITDA सितंबर 17 में था वो 9.21 था और सितंबर 18 हो चुका है वो 15.45 हो चुका है तो यहाँ पे EBITDA operating profit net sales total income सभी कुछ मुझे काफी अच्छे लग रहे हैं quarter to quarter profit and loss for there profit and loss for there भी सितंबर 17 में था वो 5.85 था और सितंबर 18 मोह चुका है वो 9.59 हो चुका है यह भी काफी जवदस्त है reported pat भी देख लो pat सितंबर 17 में था 5.85 था और सितंबर 18 मोह चुका है वो 9.59 हो चुका है तो friend मुझे यहाँ पे quarter to quarter result काफी अच्छे लगे अब मैं year to result देख रहा हूँ पहले आप quarter to quarter result देख रहे थे तो देखी यहाँ पे March 14 में जो net sales था वो 141.81 था और March 18 मोह चुका है वो 171.57 हो चुका है तो यहाँ पे अच्छी बात है और किसी भी year में कम ने रहा है जो कि एक बहुत अच्छी बात है तोटल इंकम देलो तोटल इंकम मार्च 14 में था वो 145.81 था और March 18 मोह चुका है वो 182.28 हो चुका है तोटल इंकम ने रहा है और किसी भी year में कम ने रहा है जो कि एक बहुत अच्छी बात होती है अपरेटिंग प्रॉफिट डेलो अपरेटिंग प्रॉफिट मार्च 14 में था वो 22.47 था और March 18 मोह चुका है वो 25.58 हो चुका है तो यह भी यहाँ पे ठीक ही है हाले कि उतना ठीक नहीं है अबिटा देखलो अबिटा मार्च 14 में था वो 26.46 था और March 18 मोह चुका है वो 36.29 हो चुका है तो यहाँ पे अबिटा मुझे अच्छा लग रहा है प्रॉफिट और लॉस हो देखलो अबिटा मार्च 14 में था वो 12.45 था और March 18 मोह चुका है वो 22.22 हो चुका है तो यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस हो देखलो काफी मुझे जवदस लग रहा है 12 से 22 हो चुका है तो यहाँ पे काफी अच्छा है रिपोर्टेट पैट मार्च 14 में था वो 12.45 था और March 18 हो चुका है वो 22.22 हो चुका है तो मुझे यहाँ पे पैट भी काफी अच्छा लग रहा है Annual EPS में देखलो Annual EPS में काफी important रखता है तो देखिए मार्च 14 में जो Annual EPS था वो 5.66 था और March 18 हो चुका है वो 10.48 हो चुका है तो यहाँ पे Annual EPS में काफी जवदस्त है तो मुझे इसका quarter to quarter रिजल्ट भी काफी अच्छे लग रहे है और year to result भी मुझे अच्छे लग रहे है ADF Food Limited का मैं official website पर आ चुका हूँ इस company का स्थापना की गे थी वो 1932 में की गे थी तो अभी यह 90 साल पुरानी company हो चुकी है बहुत ही अच्छी company है मैं ADF Food का आपको brand बता दे रहा हूं तो देखो मैं इनका इनका असो का ब्रांड पीस पीजिस और्गानिक ब्रांड ए नेस ब्रांड ए ट्रूली इंडियन ब्रांड ए अरुप्लेन ब्रांड इस अब देख सकती हो पास्ता यह सब है टो मेंटो पास्ता सॉस ट्रलिचनल पीजव तेसलेशं आप और भी मैं आपको कुछ ब्रांड श्राए राहा bugün आशो का ब्रांड देखलो यहां पर धेको हुड क्वृब्रांड काफी सारे इंके ब्रांट मैं यहां पर व्यूर आल कर ले रहा हूं ऐसा यह वद्याओं आपको इनका का ब्रांड Privacy यहाँ पे ठीन कोTC čून पराथा यहां पानीयां तरफ पराथा और पे पंचाबी समोसा मैं कितने सारे समोसे मेरे मुझा पंचाबी समोसा किरो समयДंट। स्टायल का समोसे होते हैं बहुत सारे समोसे यहां पर देख लो Mini Potato यह भी समोसा ही है यह सब देख सकते हो यह सब समोसा है अलग अलग तरह के बिना लाशुन प्याज वैल की समोसा है यहां पर लिखा हुआ है काफी सारे कंपनी के इपस्ट करें और देखें किस टाइप डूली इंडियन में धेख लेता हूं है तो इंडियन होगा अँझ मेरे देख सकते हो यह सब कह से हैं तूली इंडियन में और मुझे लगता है कि आपको बहुत अच्छा खासा रिटन बना कर देशता है जितनी भी खाने पीने वह जो भी कमपनी चाहिए हो फ्यूचर कंजूमर हो नेसले हो यह सब कमपनी कहीं जाने वाला नहीं है यह सब कमपनी आपको पैसा लगा करने चाहिए अगर आपको देख सकते हो 10 साल में उटन है वो 961% है सैंसे को अटन है वो 295.06% है तो कमपनी 10 साल में अच्छा खासा रिटन दिये इनका बिजनस इफिरेंड काफी अच्छा है आजकल सब चीज पैकेज बलाने वाले है चाहिए वो समौसा हो कुछ भी हो आलू पराठा हो सब कुछ यतना रिटन दिये अच्छा होगा तीन साल में देख सकते हो एक सो अठातर पाइंटी वन परकाने है शैनसे को अटन है वो 38.43% है वन येर में देख लो वन येर में मैं मैं इस 15.93% है वन मत में देख लो वन मन्त में 33.33% है एक वान बीक में 10.49 परसंट है ने सेंसर को टाने ओट 3.47 परसंट है वन डे में यह स्टाउक लगवग 0.41 परसंट दिया है तो कंपनी काफी अच्छा है पोटफोलियो स्टाउक है अगर आप रखोगे तो रिटन बना के देगा बिजनेस कभी भी खतम नहीं होने वाले ऐसी कंपनी है अग्व कर देखन देखलो पर वोटर के पार वो थाटि टू पॉइट अपॉइंट का बहुत अच्छी बात है और मेंटर क्याप्रिट के पास 9.45 परसंट है 80 foot का जो peer ratio है वो 22.69 का इसका peer ratio है price to book value है वो 3.35 का इसका price to book value है तो यह इसका 3 के मटी अबर trade करता है ROC जो latest है वो 22.53 का इसका ROC latest है जो की काफी अच्छा मुझे लग रहा है ROC ROE भी देख लो ROE जो है वो 14.75 का है तो मुझे इसका ROC और ROE दोनों ही काफी अच्छा लगा और यहां पर देख चाते हो valuation attractive दिखा रहा है जो की काफी अच्छी बात है तो company काफी अच्छी आपको return बना कर भी देगा यहां पर भी देख लो 10 साल में 979% है पान साल में 478% है तीन साल में 179% है तो company काफी अच्छी है return भी देगी और valuation भी इसका attractive बता रहा है तो आपको खरीडना चाहिए ADF food का BAC price रहा है 267 रुपर 70 पैसा NACP रहा है 269 रुपर 55 पैसा बावन भी जो हाई है वो 347 पैसा बावन भी अच्छी है एक सो एकानमे रुप्या है ADF food का जो market cafe देख से तो बहुत ही छोडी company यहां पर देख से तो 535.001 का इसका market cafe लेकिन company काफी अच्छी है 52 देशों में कामकाज है इसका 180 से ज़्यादा distribution network है तो company काफी अच्छी करिए और इनका जात जो product है वो बीदेशों में ज़्यादा sell होता है क्योंकि वहाँ food package का demand काफी जादा है इंडिया में भी है लेकिन इंडिया में यह सब product आपको railway station में मिलेगा या फिर आपको airplane में सफर करते होंगे हवाई जाज में तो आपको वहाँ पर दी जाती इनकी जात जो product है पी जो है एडिया food का वो 19.67 का पी है और industry पी जो है वो 68.23 है तो industry पी को मुकाबले एडिया food का पी बहुत ही कम है बहुत attractive price पे आपको यह stock मिल रहा है और यह multi-wire stock है बाई और earning per share देख लो earning per share है एडिया food का वो 13.61 का earning per share है face value 10 का है मैं आपको यहाँ पर dead भी दिखा जाता हूँ company में कितनी dead है एडिया food का जो network है वो 208.43 का network है total जो debit है वो 1.33 है तो debit print बहुत ही कम है इसमें investment जो है वो 57.24 है total जो assets है वो 209.76 है अगर फेंड मेरी वीडियो अच्छी लगे हो तो like करना share करना subscribe करना पहले शेयर में चयांको subscribe करका well button प्रेस करना well button प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का notification आपको नहीं मिल पाएगा और आप लोग एडिया food को खरीदिये खरीदने से पहले एक बार आप इस company की website विज सारे समोसे का product है आलू पनीर में भी काफी सारे है आलू पराठा में भी काफी सारे है बटर चिकन में भी पास्ता यह सब काफी सारे है भाई आप इस company website विजिट करें और देखें क्या-क्या इनका है product तभी आपको पता चल पाएगा तभी आपका confidence भी आगा कि हाँ मेरा प